जी जी स्टोर्ट्स कैसे है आप लिविश यूपी पला फाइन स्टोर्ट्स आज किसे लेक्षेंप हम बात करने वाले टेस्ट यूर्सेल्फ 7.7 की और इसमें हम बात करेंगे आपसे डिफाइन एलेक्ट्रो प्लेटिंग के बारे में लेक्षेंग क्या होती है इसमें और इसमें और इसमें तो इसमें प्लेट के साथ करने आपसे पहले जिसको आपने प्लेट करने इसको सांफ कर लें alkaline solution में and it is treated with an acid और इसको फिर साफ करने के बाद इसे भी साफ करें in order to remove any kind of rust and surface scales कुछ भी इसके पर जो मैल कुछ है लोग या कोई रस्ट गया रहा हो तर जाएगा अगर आपने जिंक प्लेट करना है so a next zinc is deposited in on the other metal by emerging it in a chemical bath containing electrolyte of zinc sulfate और फिर zinc sulfate के आपने है you can say that cave top mess plate ko ले जाना है और फिर current on car then when the current is supplied zinc deposit on the object that is cathode basically you can say कि जो metal plate है जिसके पर जिंक दिपोजट कर रहे होगी so that is how electroplating is being done if we just talk about question number three which material is used to make cathode in electroplating कौन सां material जो है वो यूज है रहे है cathode के तौर पर तो definitely जो object है electroplating is to being done is made as cathode जिसके उपर electroplating करनी होती है इसको आप cathode के तौर पर यूज करोगा लेट से जड़ाओ का चमाज है ठीक है और लोहे के चमाज के उपर आपने zinc की plate करनी है तो definitely यह जोहे का चमाज के तौर पर एक करेगा कि इसके उपर plate उनिया स्कूर गवरिंग हो इस इंक इठीक है उसके बास students they are asking about they are talking about the fourth question so let's talk about the fourth question let me just manage it for you and i hope that is enough so why is an anode made up of metal to be deposited during the allegorosis and what after us metal को की होता है इसके उपर डेफिनिली के थोड़के आपने करना है let's say zinc की plating की बात हो रही थे भी तो zinc anode होगा और डेफिनिली आपने जिसके डिपॉसित करना है चमच की बात हो रही थे चमच के थोड़ होगा तो इसके उपर आपने क्या प्लेट करना है इस ऐत ऊंच की अपने करना है जाए heavy thermal वह रही रही थे वह सिल्वर वहाँ प्लेट एट रही कर दो शुल हद थanking टनर भीच करेंगे अ स्पर फाल तॹमच को थे प्लेट are reduced and deposited on the object और यहां पर क्या होगा कि यहां फिर जैसे ही वह आयन निकलेगा लिट से silver के आयन आ रहे हैं ठीक है तो माइपन इस नॉट वरकिंग गिव मी अब रिक सिल्वर का आयन है और यह अब क्या होगा electron हासिल करेगा reduce हो जाएगा और definite reduce हो जाएगा तो देखें सिल्वर है यह सिल्वर है और इसने अक्सिडेशन होई है इसकी अनोड पर ऑक्सिडेशन होगी याद रखिएगा और फिर यह electron remove होगा और यह definitely electron cathode पर आ जाएगा cathode से फिर electron receive करेगा silver iron और फिर यह deposit हो जाएगा तो यह सिल्वर था जो कि पलेट का हिस्सा था और यह सिल्वर रभ cathode का इस है so that is how you can just say that the metallic anode continues to dissolve and deposit on cathode और यह metallic anode जो है यह dissolve होता रहेगा और इस पर deposit होता रहेगा और यह dissolve अन से कम भी होता रहेगा खतम होता रहेगा student cht tested cell 7.7 description में आपको और भी links मिल सकते हैं आप और देख सकते हैं वीडियो को और चैप्टर की वीडियो को भी देखा जा सकता है so that's it अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो अभी चैनल को like subscribe जरूर कीजेगा और अपने दोस्तों को लाजमी बताइएगा so that's it अपना बहुत क्याल रखिएगा और एक बात सबसे जरूरी कि अपने बड़ों का इहतराम लाजमी कीजेगा thank you so much